नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ प्रदीप गोस्वामी, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा एक चमतकारिक औस्थी हाथी सुन्दी के बिशल में हाथी सुन्दी का पोधा आईरवेद की एक चमतकारिक औस्थी है, इसका पोधा एक से तीन फीट तक उचा होता है, इसके पुस्पो की मंजरी साथ आठ हिंच लंबी होती है, जो हाथी के सुन्द के समान दिखाई देती है इसलिए इसे हाथी सुन्दी, हस्तिनी, घुरुंडी, इत्यादी नामों से जान जाता है, सरीर में चाहे कैसा भी फोड़ा पुंसी या जख्म हो, इसके पत्तों को पीश कर लगाने से तुरंत आराम हो जाता है हाथी सुन्दी के जड़ को सर्प या बिच्छो के दंस पर पीश कर लगाने तथा पिलाने से सर्प तथा बिच्छो का बीश तुरंत समाप्त हो जाता है पागल कुट्टे के काटने पर हाथी सुन्दी की जड़ को पीश कर पाँच बुंद मदार का दूद मिला कर पिलाने तथा जख्मों पर लेप करने से पागल कुट्टे का बीश उल्टी के माध्यम से बाहर निकल जाता है और व्यक्ती फूरता स्वस्त हो जाता है हाथी सुन्दी के पत्तो का रस पिलाने से मुग गले और पेट के छाले तथा घाव तुरंत ठीक हो जाते हैं मिर्गी के रोगी के नाक में हाथी सुन्दी के पत्तो का रस डालने से छीक आने लगती है तथा नाक से मिर्गी के कीड़े निकलने लगते हैं और कुछ ही दिनों में मिर्गी का रोग जड़ से समाप्त हो जाता है।